सांप से करने वाली कांग्रेस पार्टी को चुनाव में जिता सकते हैं क्या बताइए? जिता सकते हैं?
The Live TV, सच सबसे आगे।
नमस्कार, द Live TV आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूँ आदित्य कुमार। कर्नाटक का रण जीतने की होड़ लगी हुई है। कांग्रेस मजबूती के साथ प्रचार प्रसार कर रही है, राहुल गांधी रैलियाँ कर रहे हैं, वह अमित शाह जो है वो तरह तरह की बातें कर रहे हैं। वो समर्थन जुटाने की कोशिश तो कर रहे हैं, भीड़ तो बुलवा रहे हैं, लेकिन उस भीड़ में लोगों का समर्थन मिलता हुआ नहीं दिखाई दे रहा। हम एक वीडियो आपको दिखाना चाहते हैं। अमित शाह जी कर्नाटक में एक सभा कर रहे थे और सभा के दरमियान वो कह रहे थे कांग्रेस ने मोदी जी को गाली दी है, जबकि गाली किसी ने नहीं दी है। उन्होंने कहा कांग्रेस ने मोदी जी को गाली दी, मल्लिकार्जुन खड़गे ने मोदी जी को गाली दी, तो क्या ऐसे लोगों का आप समर्थन करेंगे या नहीं करेंगे? तो उधर से आवाज आती, उधर से हाथ जो ऐसे ऐसे आता है वो ज़्यादा लोगों को नहीं आता है, वो बहुत कम लोग ही ऐसा समर्थन करते हुए नजर आते हैं। सिर्फ दो लोग आपको दिखेंगे उस वीडियो में कि दो लोग कहते हैं नहीं, बाकी कोई नहीं बोलता है। यानी बाकी के लोग बुलाए गए हैं जिनके मन में कुछ अलग विचारधारा चल रही है, वो सिर्फ और सिर्फ मंच के सामने आकर बैठ गए हैं। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं। जैसे ही अमित शाह जी कहते हैं कि मोदी को साहब कहने वालों को आप वोट देंगे या नहीं देंगे, ऐसी बात कहते हैं, आप देंगे नहीं पूछते तो दो ही हाथ उठते हैं जो कहते हैं नहीं देंगे। जरा आप पहले ये वीडियो गौर से देख लीजिए।
सांप से करने वाली कांग्रेस पार्टी को चुनाव में जिता सकते हैं क्या बताइए? जिता सकते हैं?
तो देख लिया आपने वीडियो, वीडियो में साफ तौर पर नजर आ रहा है। दरअसल आप देख रहे हैं कि अमित शाह वहां किस तरीके से भाषणबाजी कर रहे हैं। अभी एक मामला भी सामने आया, अमित शाह पर कार्रवाई की भी बात की गई, तरह तरह की बातें की जा रही है। जो बातें वहां अमित शाह ने जाके कही वो बातें भी आपको बता देते हैं। दरअसल अमित शाह का पलटवार आया है कि कांग्रेस की मती मारी गई, ऐसी बातों से तो और खिलेगा कमल। ये वहां पर कहते हुए अमित शाह नजर आए कि वहां पर कमल खिलेगा, मोदी जी को वोट लोग देंगे, मोदी जी का रुतबा बढ़ेगा, मोदी जी को ये कहा जा रहा है, मोदी जी को वो कहा जा रहा है, ऐसा कहा जा रहा है, वैसा कहा जा रहा है। इस तरीके की चीज़ें बता के ये चुनाव को अपनी ओर खींचने की कोशिश है। दरअसल कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ आपत्तिजनक शब्दों का इस्तेमाल करते हुए उन्हें जहरीला सांप कहा। इस पर भाजपा हमलावर है। तो कांग्रेस कहीं ना कहीं मौका दे देती है जिसको भाजपा भुनाने का काम करती है। वो चाहे गुजरात का चुनाव रहा हो, इससे पहले गुजरात का चुनाव रहा हो जिसमें मणिशंकर अय्यर ने बयान दिया था, उसके बाद फिर आप देख लीजिए गुजरात चुनाव में मल्लिकार्जुन खड़गे का ही बयान आया था, रावण रावण की तुलना की गई थी। तो भारतीय जनता पार्टी मुद्दों को भुनाने का काम करती है। वो प्रधानमंत्री मोदी के बारे में कोई भी बात रहती तो उसको उठाने का काम करती कि देखो इस तरीके से कहा जा रहा है, ऐसा हो रहा है। पूरी तरीके से चुनाव को उधर घुमाने को, मेन मुद्दों से जनता को भटकाने का काम भारतीय जनता पार्टी का रहता है। भारतीय जनता का पार्टी काम रहेगा कि भैया ये हो गया, ऐसा हो गया, मोदी जी के बारे में ऐसा कह दिया, फलाना ने ये कर दिया, वो कर दिया, इन सब चीज़ों फोकस करते हैं। विकास की बात ये लोग नहीं करते हैं। आप समझ रहे हैं कि एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर भी कर्नाटक में काम कर रहा है।
कर्नाटक में पिछले कुछ सालों से, लगभग दो सालों से किस तरीके के मुद्दे कर्नाटक में हवा दिए जा रहे हैं, ध्रुवीकरण किया जा रहा है, जबकि ये लोग भूल गए कि वहाँ का चुनाव लिंगायत वोटों पर निर्धारित है और वो कालिका समाज के जो वोटर्स हैं वो निर्धारण करें कहाँ जाएगा चुनाव। तो इसी को लेकर वो नवलगुंद में चुनावी रैली को संबोधित कर रहे थे गृह मंत्री साहब। गृहमंत्री साहब ने कहा कि कांग्रेस की मती मारी गई है, दुनिया में नरेंद्र मोदी का सम्मान हो रहा है और कांग्रेस के नेता कभी उन्हें मौत का सौदागर तो कभी जहरीला सांप कह रहे हैं। कभी कांग्रेस कहती है कि मोदी तेरी कब्र खुदेगी, कांग्रेस प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर जितना निजी हमले करेगी कमल उतना ही खिलेगा। एक ओर राहुल बाबा के नेतृत्व में कांग्रेस पार्टी है और दूसरी ओर मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी है। ये चुनाव तय करने का चुनाव है कि अगले पाँच साल तक मोदी जी के नेतृत्व में डबल इंजन की सरकार कर्नाटक को आगे ले जाएगी या कांग्रेस सरकार कर्नाटक को पीछे ले जाएगी। यह रिवर्स गियर वाली सरकार न युवाओं का भला कर सकती है, न किसानों का भला कर सकती है, न ही दलितों का भला कर सकती है। कांग्रेस ने हमेशा किसानों का अपमान किया, अत्याचार किया। जबकि आप भी जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के एक नेता सत्यपाल मलिक के कहने किसानों के साथ अन्याय किसने किया? भारतीय जनता पार्टी ने किया। और उन्होंने मोदी और अमित शाह के संबंधों के बारे में भी बात कही थी और किस तरीके से लगातार किसानों के बारे में मुखर होकर ये बोलते रहे, अपनी बात रखते रहे सत्यपाल मलिक। लेकिन यहाँ के कहा जा रहा है कि किसानों के खिलाफ सरकार, मतलब ये जो बातें हैं, उल्टी सीधी बातें वहां पर की जा रही हैं। आज मैं नवलगुंद आया हूँ, ये वही धरती है जहाँ कांग्रेस पार्टी ने किसानों पर लाठियां चलाई थी, गोलियां चलाई थी और किसानों को भून दिया था। कांग्रेस की तीनों जगह सरकारें थी, केंद्र में थी, कर्नाटक में थी और गोवा में भी थी, लेकिन कांग्रेस महादयी मुद्दा नहीं सुलझा पाई। मोदी जी ने कहा कि महादयी का मुद्दा सुलझ कर उत्तरी कर्नाटक में किसानों के जीवन में खुशी और आनंद लाने का काम किया है। कांग्रेस अध्यक्ष खड़गे मोदी जी की तुलना काले सांप से करते हैं। कभी ये कांग्रेस वाले कहते हैं मोदी तेरी कब्र खुदेगी, सोनिया गांधी कहती हैं मौत का सौदागर, प्रियंका गांधी कहती हैं नीच जात के लोग, कांग्रेस वालों आपकी मती मारी गई है, मोदी जी को आप जितनी गाली दोगे कमल उतना खिलेगा। ये बात गृह मंत्री अमित शाह कहते हुए नजर आए। हमारे कर्नाटक किसान रागी बोते हैं, कांग्रेस ने सत्तर सालों में रागी को एमएसपी पर नहीं खरीदा था। येदियुरप्पा जी ने, बोम्मई जी ने रागी को एमएसपी पर खरीदा और किसानों को समृद्ध बनाया। ये बातें किसानों के बारे में वहां पर कहते हुए नजर आए। फिलहाल अमित शाह बड़ी-बड़ी बातें तो कर रहे थे, लेकिन समर्थन उस प्रकार नहीं मिल रहा था, क्योंकि अमित शाह जी हैं, बड़े नेता हैं, बड़े लीडर हैं और बड़ा प्रचार करने पहुंचे। 224 विधानसभा सीटों का राज्य और उस राज्य का चुनाव बेहद महत्वपूर्ण। राहुल गांधी तो वहां पहुंचे हुए, अमित शाह भी वहां पहुंच गए, लेकिन अभी तक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की रैली नहीं हुई है। इसलिए सवाल भी पूछा जा रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी कब सभा करने कर्नाटक जाएंगे? क्या कर्नाटक की हवा को उन्होंने भी भांप लिया है? क्या उन्होंने भी इस वीडियो को गौर से देख लिया है जिसमें साफ तौर पर दिखाई दे रहा है कैसे अमित शाह जी के कहने पर भी कि उन लोगों को वोट दोगे नहीं दोगे, मोदी जी को साफ कहने वालों के वोट दोगे या नहीं दोगे, आगे से सिर्फ हाथ हिलाई देता है, हाथ हिलता है, सो भी दो, दो से तीन। वो वीडियो में फिर से दिखाना चाहता हूं, जरा फिर से उस वीडियो को दिखाइए, लोग देखें किस तरीके से वहां भाजपा को समर्थन मिल रहा है। देखिए,
सांप से करने वाली कांग्रेस पार्टी को चुनाव में जिता सकते हैं क्या बताइए? जिता सकते हैं?
तो देख रहे हैं आप, भाजपा को समर्थन ना के बराबर मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर वहां पर जो भीड़ है, जो दिखाई दे रही, जो क्राउड दिखाई दे रहा है, उस क्राउड के हिसाब से अगर दो लोग सिर्फ हाथ उठाए, या हम कह रहे हैं दस लोग भी हाथ उठा दे, तब भी बहुत कम माना जाएगा। तो क्या वो सिर्फ भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ता ही थे जो बैठे हुए थे, जो हाथ ऊपर करके बता रहे थे कि हाँ हाँ ठीक है, भारतीय जनता पार्टी इस बार जीतेगी, इस बार कांग्रेस को वोट नहीं मिलेगा? वो तो वैसे भी कांग्रेस को वोट नहीं करते थे। और ऐसे में आप भी जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी जहां सत्ता शासन में होती है, और भाई डबल इंजन की तो बात ये लोग हर जगह करते ही, एक इंजन तो पहले से ही ऊपर लगा हुआ है, दूसरा इंजन भी कर्नाटक में लगा हुआ था, तो सत्ता का भी भरपूर तरीके से इस्तेमाल होता है। तो जहां सत्ता होती है वहां किस तरीके से भीड़ बुलाई जाती है, कैसे अधिकारियों को टारगेट दिए जाते हैं, कैसे कर्मचारियों को टारगेट दिए जाते हैं कि इस कार्यक्रम में इतनी भीड़ आनी चाहिए, नहीं ठीक नहीं होगा। वो तो उत्तर प्रदेश के चुनाव में कई सारी तस्वीरें भी वायरल हुई, किस तरीके से भीड़ बुलाई जा रही थी, भीड़ आ नहीं रही थी। और वैसी ही कुछ तस्वीरें अब कर्नाटक में भी दिखाई दे रही हैं। कर्नाटक में समर्थन के नाम पे शून्य है, बस हाँ भीड़ दिखाने के लिए लोगों को बुलाया जा रहा है, लोग दूर दराज से आ रहे हैं, लेकिन काम के नाम की भीड़ शायद नहीं दिखाई दे रही। इसीलिए अमित शाह जी अब मुश्किल में पड़ने वाले हैं। अमित शाह के लिए चुनाव बेहद ही चुनौतीपूर्ण बना हुआ है। आखिरकार क्या किया जाए, क्या ना किया जाए, ये भी इनको समझ नहीं आ रहा है। फिलहाल सत्ता पक्ष का यह चुनाव है और एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर काम कर रहा है। के ईश्वरप्पा बयान देते हैं कि हमें मुस्लिमों के वोट नहीं चाहिए, और बसवराज बोम्मई कुछ अलग ही बोलते हैं। और जब के ईश्वरप्पा ये बात करें तो लिंगायतों की मीटिंग करे तो उस दरमियान उन्होंने ये बातें कही थी। वो कालिका समाज को भी अपने पाले में करने की कोशिश हो रही है, और वहाँ पर बी एस येदियुरप्पा भी बैठे हुए, तो उस वक्त के ईश्वरप्पा इस तरह का बयान दे रहे थे कि हमें मुस्लिमों के वोट नहीं चाहिए। लेकिन आप समझिए कि ये लोग ध्रुवीकरण करने की कितनी ज़्यादा कोशिश कर्नाटक में कर रहे थे। कर्नाटक में किस तरीके से हिजाब का मुद्दा उठा, कर्नाटक में किस तरीके से हलाल वर्सेस झटका उठा, ये सब आपने देखा, लेकिन फिर भी कोई फर्क पड़ता हुआ नजर नहीं आ रहा है। इसीलिए शायद ये बौखलाहट है कि पीएम मोदी को सांप कहने वालों को वोट दोगे नहीं दोगे, इस मुद्दे को भुनाने की कोशिश की जा रही है मेन मुद्दे से जनता को भटकाने के लिए। तो the live TV अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब जरूर करिए, बेल आइकन दबाइए ताकि सच खबर आप तक पहुंचती रहे। नमस्कार।
The Live TV, सच सबसे आगे।